हालो स्टुरेंट्स कैसे आप सब आई होब आप सभी सभी होंगे स्टुरेंट्स आज आज आपके लिए हम टॉपिक लेकिया हैं बहुत इंट्रेस्टिंट टॉपिक है काफी इंजाए करने वाले हो आप देखो जो टॉपिक है आज हमारा डैडिस क्यूब रूट आपने बह निगालने को तो हमारे लिए डिफिकल्ड हो जाता है और हम कैल्कुलेटर भी इंजाब रहे ह। क्या दे रहे हो वहां पर भी सिंप्लिफिकेशन बहुत इंपर्टन डोल प्ले करते हैं सिंप्लिफिकेशन और और वहां किसी number का cube निकालने के लिए आज है या cube root निकालने के लिए आज है तो difficult हो जाता है हमारे लिए उस चीज को easy करने के लिए आज हमारे हम आपके लिए एक short trick लेके आया है काफी easy है in just 1 to 10 seconds from 1 to 10 seconds count करिए और आप cube root किसी भी number का find out कर सकते हैं और काफी help करेगा आपको आपको अपने fellow mates को ये videos देखाएं आपने छोड़े भाई बैन को समझाएं आपके आपके तो बिना समय गवाए आए शूर करते हैं देखे इसके लिए मैं आपसे एक चीज़ चाहता हूं कि आपको from 1 to 10 cubes हर इक number का पहले ही mind में पता हो 1 go में अगर मैं पुछूंगो आपसे की what is a cube of 6 then you have to say that 216 216 तो ये चीज़ अगर आपको पता होनी चाहिए तो आपको थोड़ी सी practice करनी है यकीन मानों 3-4 सवालों के पाद ये आपके mind में वैसे ही रह जाने है तो चलो शूर करते है देखो सबसे पहले अगर मैं आपसे पुछू what is the cube of 1 तो you all say 1 what is the cube of 2 that is 8 अब ये अगर मैं बच्चों से पुछूंगा ना तो बड़ी frequently answer करने वाले है और अभी देखो आइस से जब निचे जाएंगे उनके answers काम होने शुरू हो जाएंगे what is the cube of 3 that is 27 4 cube is 64 5 cube is 125 6 cube is 216 मेरे साथ साथ बोलो आप देखते 7 cube is 343 आप इसके बाद तो मुश्किल हो जाता है 8 cube is 512 9 cube is 729 10 cube is 1000 दस तक तो आपको पता होने से यह और अगर आप मेरे से पूछते हो कि सर हमें life में कितने numbers तक cubes हैं वो बिलकुल हमारे mind में होने से यह तो यकिन वानो 12 तक मुझे भी याद है उसके बाद में याद करता भी नहीं जूरत पड़ती है अगर कभी जूरत पड़ेगी तो I can find it very easily तो आप भी ऐसा ही करने वाले हो आप थोड़ा सा समय दीजी बस तो भई 11 का cube आपके पास है 1331 12 का cube आपके पास है 1728 जो point जो हमें यहाँ पर पता होना चाहिए वो क्या है देखो जब भी एक ऐसा number जब भी एक ऐसा number जिसके unit digit में 1 है अगर मैं उसका cube find out करने जा रहा हूँ तो उसके answer के unit digit में भी 1 है for example यह देखे ऐसा number जिसके unit digit में 1 है अगर मैं उसका cube निकाल रहा हूँ उसके answer में भी unit digit में 1 होगा similarly 21 का cube निकालता हूँ तो भी उसके answer के unit digit में 1 होगा 31 का निकालता हूँ तो same वहाँ पर भी ऐसा ही होने वाला है तो देखो इसका meaning कोई एक ऐसा number जिसके unit digit में 2 है उसके cube की answer के unit digit में भी 2 ही होगा similarly 12 का cube unit digit में 2 है answer में भी देखिए जब इसका cube निगालते है तो unit digit में क्या है जैसा 8 यहाँ वैसा 8 यहाँ तो इस चीज़ को पकड़ते हुए short trick हमने बनाई है देखिए अब आप 1 के लिए 1, 2 के लिए 8, 3 के लिए 7 for 4 it is 4, for 5 it is 5, 6, 6, 7, 3, 8, 2, 9, 9 and for 0 it is 0 कोई point समझा है यहाँ से point यह है सिर्फ 2 ही digits के लिए हमें यह चीज़ याद करनी पड़ेगी और उसके इलावा जैसा unit digit वैसा ही उसके cube के answer में भी unit digit जैसे 5 तो cube के answer में भी unit digit 5 6, cube के answer में भी unit digit 6 7 के लिए ऐसा नहीं है ना तो मैं याद करवा रहो ना सबर तो रखो देखो भी यहाँ पर देखे 2 के लिए मुझे यह चीज़ याद करनी है 2 के लिए answer के unit digit में 8 है अब आपका सवाल होगा सर्थ double headed arrow क्यों डाला है आपने वह इसलिए because 8 के answer में unit digit 2 है इसलिए और 3 के लिए आपको यह चीज़ याद रखनी है 4387 जस्ट यह दो चीज़े बाकियों के लिए जैसा unit digit उसके क्यूब के answer में भी unit digit वैसा 44 it is 445 it is 5 बताया मैंने पहले भी आपको तो यह तो आप याद रख सकते हो ना यह दो नमबर ज्याद रखने वस तो अब भी नाज़ा में गवाए एक नंबर का हम क्यूब रूट करते हैं वो निखालने से भी पहले देखो यार बच्चों को यह आइडिया नहीं होता इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है बताइए टाइब करना कमेंट सेक्षेन ने देखता हूँ आपकी आंसर बहुत यह दोनों चीज़ों में कोई डिफरेंस नहीं है दिस इस डिफॉल्ट वर्जन ऑफ स्केर रूट और यहां पर चीज़ दिखाई गई है कि यह स्केर रूट है अगर यहां यह टू ना लिखा होता तो भी तो स्केर रूट नहीं होना जाता इसको बट फॉर्ट रूट फॉर्ट रूट फॉर्फ रूट यहां पर यह चीज़ बतानी पड़ेगी मींस क्यूब रूट के लिए हमें यहां थ्री लिखना पड़ेगा फॉर्थ रूट के लिए हमें यहां 4 लिखना पड़ेगा and so on यह चिस क्लियर है आपको चलिए अब निकालते हैं हम क्यूब किसी नंबर का चलिए एक नंबर ले रहा हूं में that is 970 299 you have to find the cube root of this number कितना बड़ा नंबर है यार यह नंबर बड़ा है बड़ इसका cube root find out करने के लिए you have just 10 seconds और लिकीन मानो ऐसा हो सकता है possible easy way देखे अब because आपको cube root निकाल ला है from right side extreme right take three digits and if in case of a square root then you have to take only two digits clear अब आप यह चीज़ देखे यहां पे unit digit क्या है हमारे पास 9 तो मैंने क्या बोला जिस नंबर का भी यह cube होगा उसके unit digit में भी nine के लिए क्या आएगा nine ही आएगा क्योंकि यहां तो नहीं आएगा ना वो बाकियों के लिए same बताया मैंने तो it means इसके answer के unit digit में nine होगा यह आगया unit digit अब यहां मुझे को एक digit डाला है तो भाई इसके इलावा जो हमारे पास digits रहे गए है that is nine seven zero nine seven zero क्या seven twenty nine और one thousand के बीच में आता है दिख रहे है तो आपको क्या करना है previous number आता तो इन दोनों के बीच में है यहां में यह आगया क्या number है हमारे पास nine seven zero तो आपको digit कुन सा लेना है nine माल लो अगर कोई number यहां आ रहा होता तो मैं eight लेता यहां आ रहा होता तो मैं seven लेता previous digit तो it means वो nine को pick करते हैं यहां डालते हैं this is your answer हाँ भई यही है 99 का cube is nine seven zero two nine nine और अगर यह number आपको ऐसे cube इसका cube root find root करना होता तो सोचिए कितना time लेने वाले थे hit and trial आप try करते यह सर अगर मैं 80 को 80 से multiply करूं 6400 अगर मैं 90 को 90 से करूं 8100 पहुंच रहूं इसके पास तो यह number तो बहुत ही बड़ है कैसे पहुंच होगे इसके पास बहुत लंबा जाएगा यह फिर आप को यह number try करोगे नहीं बनने वाली बाद और वैसे भी six digit number है 3 digit number 4 digit number 5 digit number के लिए भी अगर आप करते हैं टाइम वहां पर भी लगना था आपको clear I hope यह चीज़ आपको clear हुई होगी चलिए अब ऐसा करते हैं कुछ examples लेते हैं examples से आपको clarity मिलने वाली है और देखिए within a minute we will find out the q roots of a number चाहे हम five digit ले six digit ले एक minute के अंदर हम छे numbers लेंगे भी और छे numbers को हम solve करने वाले चलिए लेको example ले लेते हैं मैं ऐसे भी रब कर रहा हूँ भी यह चीज़ हम right कर लेते हैं two के लिए eight and three के लिए seven we have cube root of three eight nine zero one seven zero one seven then cube root of one two one six seven then cube root of four nine three zero three nine similarly cube root of four two eight seven five then we have cube root of six one four one two five cube root of one eight five one nine three example last last we have to do it cube root of three one four four this is not two three है तो किना रहे है वो किसी का क्यूब नहीं होगा ओ बहई वो पॉइंट्स में आने वाला है क्यूब तो वो भी किसी का किने का होगा बट वो परफेक्ट क्यूब नहीं है एट के बाद कौन सा प्वट युवात है 27 वो किसका है वो 3 का है it means cube root हम हर एक number का find out कर सकते हैं but this short trick will be applicable only for perfect cubes यह चीज़ धिया रखना तो अब्वेस ही बात है अगर आपको examiner यह कोई सवाल दे रहे है तो perfect cube भी देगा because digits के लिए जब points में यह answer आता है तो थोड़ा difficult हो जाता है मैं इसको लेंगे अभी देखते हैं कितना तंग करता आप तो चलिए सबसे पहले में यह question solve करों भी देखो ध्यान से मैंने बोला extreme right से शुरू हो जाओ तीन डिजिट स्लोग क्लेर युनिडिजिट में क्या मिल रहे है आपको युनिडिजिट में 7 मिल रहे युनिडिजिट में क्या होगा थ्री विजिबल है पीछे क्या रहे पास पीछे रहे घे हमारे पास 389 अब बताइए 389 किंदो numbers के बीच में आ रहे है 389 इन दोनों numbers के बीच में आ रहे है तो अब हमने कौन सा लेने है previous one इट इसके लिए बात करते हैं, एक्स्ट्रीम राइट से शुरू हो जाओ, तीन डिजिट्स पकड़ लो, फिर वापे से 7, 7 किस केस में, 3 के केस में, जो भी इसका अंसर है, 3 तो मिलेगा आपको, पीछे क्या रह गया हमारे पास, पीछे रह गया 12, और 12, 8 और 27 की बीच में आता है और हमने कौन सा लेना है, प्रिविएस वन, तो प्रिविएस वन इस 2, इड मीज़ इस विल बी दा क्यूब रूट, और इसका क्यूब रूट निकालते हैं, तो वो 23 का रहेगा, clear, नेक्स पे आते हैं, इन दोनों कुश्ट्स को सॉल करते हैं, देखें बई, एक्स्ट्रीम निकालने के लिए हमारे पास 614, कि इन दोनों नमर्स के बीच में आता है, इन दोनों नमर्स के बीच में, 512 और 729, प्रिविएस कौन सा है, प्रिविएस एट है, इड मेंज इसका क्यू रूट फिर क्या हुआ, 85, clear, चलिए इस पे आते हैं, from extreme right, you have to take 3 digits, for 3, it is 7, and for the remaining 3 digits, it is 185, and it come in between, किसके बीच में, 185 is in between, 125, and 216, previous digit is 5, it means इसका क्यो गूट हमारे पास क्या आ रहा है, 57, चलिए इनका भी निकाल लेते हैं, extreme right से 3 digits, 5 के case में 5, remaining 2 digits are 42, 42 comes in between 27 and 64, previous digit is 3, you have to take 3, तो इसका cube root क्या मिला, आपको 35, time देख रहो कितना कम लग रहा है, एक last रहा है, इसके बारे में बात करते हैं, देखो भई, यहां लिख रहे हैं हम इसके लिए, extreme right से शुरू हो जाओ, 3 digits लो, 9, 9 के case में, 9 के case में, देख रहा है आपको, तो लिखो यहां पे 9, unit digit में 9, remaining 3 digits are what, 493, 493 के इसके बीच में आता है, it comes in between 343 and 512, and you have to take the previous digit, that is 7, it means the cube of this number is 79, within a span of, I think, nearly a minute, we have solved near about 6 questions, तो students, I hope आपको काफी मज़ा आया होगा, इस पूरे सेशन में, भई पहले मेरी बास सुनो, जितने भी boys हैं, आपको मैंने कल भी पूरा वीडियो शेयर करो, शेयर कर रहे हो, सभी नहीं कर रहे हो, गर्ल फ्रेंड्स की कसम लगे, आपको शेयर कर लो, गर्ल्स के लिए हम कल कुछ नहीं लेके आएंगे, तो शेयर करो, मम्मी बापा को दिखाओ, अपने भाई बेनों को दिखाओ, अच्छा लगेगा काफी उनको भी, मैं अगर अपने परसनल पॉइंट ऑफ यू से बोलू, यह चीज बहुत हेल्प करी थी मुझे भी, मेरे अपके लिए भी यह काफी बेनिफिशिल होने वाला है, आज के लिए हम इतने ही रखते हैं, थैंक्यू, थैंक्स अलोट, दू लाइक, दू शेयर, दू कमेंट, ठी करी दिए, थैंक्यू.